नमस्कार दोस्तों, आज के इस नए वीडियो में एक बार फिर से आपका स्वागत है। जैसा कि आप सभी को मालूम है कि SI bharti परीक्षा पाँच साल से लटकी हुई है, फिर आखिर SI bharti परीक्षा को निरस्त करने की मांग तेज क्यों हो रही है? क्यों अभ्यर्थी SI bharti परीक्षा को निरस्त करने की सोच रहे हैं? आखिर क्या है वजह, जानेंगे हम इस वीडियो में। तो पूरी जानकारी के लिए आप वीडियो में अंत तक बने रहे। SI bharti परीक्षा में उच्च न्यायालय में 120 से अधिक याचिकाएं लंबित है। भर्ती प्रक्रिया में अनियमितताएं व विसंगतियां होने का मामला। देखिए, पुलिस सब इंस्पेक्टर भर्ती परीक्षा में हो रही अनियमितताओं के संबंध में अभ्यर्थियों द्वारा छत्तीसगढ़ उच्च न्यायालय में लगाई गई 120 से अधिक याचिकाएं फिलहाल लंबित है। इन याचिकाओं में अभ्यर्थियों द्वारा उच्च न्यायालय को अवगत कराया गया है कि सब इंस्पेक्टर भर्ती परीक्षा में प्रारंभिक चरण से ही लगभग 2000 से 2500 पुरुष अभ्यर्थियों को पुलिस विभाग की गलती के कारण बाहर होना पड़ा। इस गलती को अभ्यर्थियों द्वारा उसी समय पुलिस विभाग को अवगत कराया गया और न्यायालय में भी याचिकाएं लगाई गई, लेकिन पुलिस विभाग इस भर्ती प्रक्रिया को अगले चरण में ले गया। पुलिस विभाग व राज्य शासन की मंशा 2018 से लंबित भर्ती प्रक्रिया जल्दबाजी में पूरी कराने की मंशा रही। शिकायतकर्ता अभ्यर्थियों ने पुलिस विभाग व शासन से मांग की है कि सब इंस्पेक्टर भर्ती परीक्षा के सभी चरणों में व्याप्त विसंगतियों को दूर करने के लिए मुख्य परीक्षा को निरस्त कर प्रारंभिक परीक्षा से बाहर हुए 2000 से 2500 अभ्यर्थियों को शामिल करते हुए मुख्य परीक्षा का आयोजन किया जाए, इस प्रकार मांग की गई है। तो इस प्रकार आप देख सकते हैं कि भर्ती प्रक्रिया की अन्य विसंगतियाँ और क्या-क्या है। भर्ती परीक्षा व्यापम द्वारा आयोजित की गई, जिसे बंद लिफाफे में पुलिस विभाग ने अपने पास मंगवा लिया, जो अनुचित है। ग्यारह ऐसे अभ्यर्थियों को चिन्हित किया जिन्होंने जिस पद के लिए आवेदन किया ही नहीं, उस पद में भी पुलिस विभाग द्वारा उनको शामिल कर लिया गया। अगला है, भूतपूर्व सैनिक व विभागीय आरक्षण में भी गलतियां पाई गई। साथ ही साथ महिला अभ्यर्थियों को प्लाटून कमांडर के पद के लिए आवेदन करने का मौका दे दिया गया, जिस पद के लिए महिला अपात्र है। तो इस प्रकार इन सारी वजह से SI अभ्य जो SI bharti है, सब इंस्पेक्टर भर्ती की मुख्य परीक्षा को निरस्त करने की मांग उठी है। SI जो मुख्य परीक्षा प्री को नहीं, मुख्य परीक्षा को निरस्त कर पुनः मुख्य परीक्षा आयोजित करने की मांग हो रही है। क्या आप सहमत हैं? क्या आप सहमत हैं कि SI मुख्य परीक्षा पुनः हो? तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। दोस्तों, यही अपडेट आप लोगों तक पहुंचाना था। मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो के साथ। यदि आप चैनल में नए हैं और इसी प्रकार के नए नए अपडेट पाना चाह रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। Thank you for watching. जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़।